जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपको बहुत स्वागत है और आपको बहुत आपात है दोस्तों आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत बहुत हजारों साल पोरा ने रहस्य की और यह जो रहस्य है कि खासकर आपके लिए बहुत ज़ादा जरूरी है क्योंकि इन बातों को आप अपने जीवन में अपना लेंगे और अगर इस रहस्य को आप बहुत दंबीरता से समझ लेंगे तो आप यकीन मानिए कि शायद आपकी राशी के समझ जो जो शिकायते हैं जो जो परिशानी है उसका आपको हल स्वयम मिल जाएगा तो वह क्या रहस्य है इस वोड़े में हम पूरी बात करेंगे दोस्तों बहुत सारे लोग मुझे रतनों के लिए कहते हैं कि हमें जीवन में बहुत सी तकलीफे है बहुत सी परिशानी है जो खतम ही नहीं हो पारी है बहुत से कहते हैं हम एक अच्छा रुजगार नहीं मिल रहा एक व्यापार नहीं मिल रहा अच्छा व्यापार नहीं चल रहा चीजे पहले चल रही थी अब नहीं चल रही है मतलब जो फिर शिकायते हैं हमारे परसनल ला सानी से और बहुत सरलता से बाहर आ सकते हैं हवाय थोड़ी तेज चल रही है लेकिन इनहाओ का वियाब आनन लीजिए तो दोस्तों इस वीडियो में थोड़ी से चर्चा को हम आगे ले जाए उससे पहले एक छोटा सा में निविधन करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप को सब्सक्राइब नहीं किये हैं चैनल से नहीं जुड़े प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल से जुड़े कमेंट्स में लिखे ओमने मश्रिवाई जैशो शंबू हर हर महादेव भुले नत को कोई भी एक नाम लिए और अगर आपने खुंड़ी का अनलसिस ह हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस लाग हो है दोस्तों अब आते हैं मुद्दिव उपार सबसे पहला जो रहस्यात्मक बात में एक जो टेक्निकल खामी जो हमें हमेशा आपके लिए कह देता हूं कि हम उन जतनों पर हम जब भी हमें परिशानी आती है तब हम इश्वर की और जब भी हमें तकलीफ आती है तब हम इश्वर की और जाते हैं हां कुछ लोग ऐसे हैं दस प्रिश प्रतिशत जो हमेरे साथ सम सामन्य रहते हैं कि चाहे दुख हो सुख हो उन्हें भगवान का इश्मरण और जब करना है यह सब एक पार्ट ओफ पार्ट ओफ लाइफ ही हम जब करना तो वह जो रहस है जो इस दुनिया का सबसे गंभी रहस है वह है आपका जब अब यहां से वीडियो को छोड़ के मज जाना क्योंकि जब सुम लिया मतलब आप वह समझ रहें ऐसा नहीं है होता ऐसा है कि हम कोई भी पूजा पार्ट या कुछ भी चीज करते हैं व हुआ, जो जो समय जब होता है तो हम पूरा गंटे थी घंटे जो हमारे पूजा का होता है हम पूरा येशार को डेडिकेट होते है यूर्शी का परिणाहम हमें मिलता है अगर मान लीजिए, कि अगर हम 24 घंटे में 5-5 मिनिट, 10 मिनिट जब भी खाले टाइम मिले उसमे कंटिनु रोज रिगुलरली अगर उस चीज को करेंगे करना के ऐसी ओम नमाशिवाय का जब तो कि इश्वर के जब से जितनी सारी परिशानियां जितनी सारी तकलीफ हैं वो हमेशा के लिए खत्म हो जाती है उसके साथ साथ दूसरी बात है कि हमारे अंदर एक अलग सब्वि संवाना रहस है जब रिशि मुनी और जितने सारे लोगों ने जो तब क्या है जब क्यों मनतरों का जब क्यों मन के अंदर मूँह से बाहर करा मनके कोई भी मंत्र ले आर दिन कंटीनू इमानदारी से जाब करें उसके बाद जो परिणाम होंगे शायद आप अपने जीवन भर समझ भी नहीं पाएंगे कि इतने गजग परिणाम इस चीजों के मिलते हैं यह बात मैंने बीठिकल की है इसलिए में ये खुले तोर पर आपको ये बात शेयर कर रहा हूं, इसके लावाँ आप रत्नों में मत अल्जिय हैं, इसके लावाँ अन्न किसी भी चीज में मत अल्जियें, कोई तांत्री या कोई बाबा या कोई डोना टूटका करने वाले, यह सब लोगों में मतुलजी है यह आपका वक्त धन और हमारा mental harassment करते हैं इसके अलावा और कुछ नहीं करते हैं जो कुछ है इश्वर का जब सकारत्मक वेद और पुरान के जो हमारी चीजे हैं उनको सकारत्मक वेद फॉलो करना सही है